सावन के स्पावन महिने में हजारों सरधालू बाबा की नगरिया में आते हैं और मन चाही मुरादे पाते हैं सुल्तान गन से जल उठा कर जब कामरिया भोले की नगरी देवघर के लिए चलते हैं तो ने सैक्लों कठिनाईयों का सामना करना पड़ता है रास्ते में कंकर पत्थर से पाओं में चाले पड़ जाते हैं लेकिन मन में श्रधा लेकर जो चलते हैं तो सुया पहाड के पत्थर भी फूल बन जाते हैं ऐसे एक भक्त है भीखो बम जो इलहाबाद से जल उठा कर चलते हैं और हजारों कठिनाईयों का सामना करते गिरते पड़ते देवघर आकर बाबा को जल चड़ाते हैं और कहते हैं लेके बकावर भोला लाको नर नारी गिरते पड़ते जाएं तो हरदवारी इतना पसकती जेगा भोले भुंडारी गिरते पड़ते जाएं तो हरदवारी गिरते पड़ते जाएं तो हरदवारी गिरते जाएं नी तो हरदेने ऑचे जाएं उधकी सूल ताने गंज से चल ली आईली रामपूर हो चलत चलत बाबा ठक कभाईली चूर हो सूल ताने गंज से चल ली आईली रामपूर हो चलत चलत बाबा ठक कभाईली चूर हो देदा हो सकती भोला बाबा जता धारी घीरत पड़त जाई तो हर गवारी गिरत पड़त जाई तो हर गवारी मुझे तो हर गवारी हैली जब जिले भिया मोडे हम माथा चाकराई लेबा गीर गवारी धरती पड़त देहिया थर थराई लेबा हैली जब जिले भिया मोडे हम माथा चाकराई लेबा गीर गई धरती पर हो देहिया थर थराई लेबा साह के भिला खो दुक्यम भोला भंडारी गीरत पड़त जाई तो हर गवारी गीरत पड़त जाई तो हर दुवारी कर दो हर दुवारी सुया पहार चाड़ी कैसे हम समाला ओ परवा में काटा आच भल पड़ गई छाला ओ सुया पहार चाड़ी कैसे हम समाला हो परवा में काटा चुभल पड़ गई छाला हो जलवा चलाई ब फिर भी बाबा जटा धारी गीरत पड़त जाई तो हर दुवारी लेके बकावर भोला लाखो नार नारी गीरत पड़त जाई तो हर दुवारी गीरत पड़त जाई तो हर दुवारी झाल झाल